नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC ANM भर्ती 9212 वैकेंसी का रिजल्ट जारी करवाने के लिए हम लोग यहाँ पर लगातार मांग कर रहे हैं आयोग से कि रिजल्ट जारी करिए आप जल्द से जल्द। 30 जून तक की आपको 100 दिन की कार्य योजना में समय सीमा दिया गया था मुख्यमंत्री जी की तरफ से आयोग को, और 30 जून के बाद धीरे धीरे यहाँ पर 30 जुलाई आया और ऐसा ना हो कि ये लोग फिर और भी आगे डिले करते चले जाएँ, क्योंकि जिस तरह से कल आप देखेंगे रिजल्ट को लेकर के, रिजल्ट तो पहले से बन कर के तैयार है, काम इनका सब ओके है, लेकिन उसमें आप देखेंगे एक बार फिर से आज की डेट में हमने नहीं बताया, लेकिन हमने देखा है कि वहाँ पे कुछ लोग बता रहे हैं, बाकी आयोग से भी कुछ न कुछ वहाँ पे रीज़न बताए जा रहे हैं। कभी ये बताया जाता है कि रिजल्ट बन कर के तैयार नहीं है, तो कभी ये बोला जाता है कि जो रिजर्वेशन या फिर ईडब्ल्यूएस आरक्षण का मामला है उसमें कुछ दिक्कतें आ रही हैं। एक आप देखेंगे पीसीएस 2021 का अभी प्री का रिजल्ट कुछ दिन पहले आया था, कुछ दिन पहले शायद छः सात दिन पहले आया था, वो रिजल्ट रद्द कर दिया गया, उसमें एक्स सर्विसमैन आरक्षण का मामला है। आज उसको लेकर के अधिसूचना शासनादेश भी जारी, शासनादेश जारी किया गया, माफ़ी चाहूँगा। पाँच अगस्त को धरने का भी आप लोगों ने ऐलान किया हुआ है कि हम लोग पाँच अगस्त को धरना करेंगे, तो हमारा आप सभी से निवेदन है कि धरना से पहले एक बार हम लोग और ट्विटर कैंपेन कर लेते हैं। इसके पहले हमने परसों की डेट में ट्विटर कैंपेन रखा था, उसमें बहुत सारी कमियां रह गई ट्विटर कैंपेन में। हालांकि हमने वो सब चीज़ें हाईलाइट करना उचित नहीं समझा, क्योंकि हम लोग रोज़ थोड़ी ट्वीट करते हैं, रीट्वीट करते हैं। हमारी बहुत सारी बहनें जिन्होंने पहली बार अकाउंट बनाया होगा, और हम लोग कभी ट्वीट और ट्विटर पे ये तो है नहीं कि हम लोग ट्वीट और रीट्वीट्स करते रहते, तो थोड़ी बहुत जो भी मिस्टेक हुई है वे सब मिस्टेक जो है हम लोग दोबारा नहीं करेंगे। मैं आपको एक बार फिर से पूरी चीज़ें प्रक्रिया को विस्तार से बताने का प्रयास कर रहा हूँ। कल हम लोग ट्विटर कैंपेन करने वाले हैं एएनएम रिजल्ट को जारी करवाने के लिए। आज आपका रिजल्ट आने के चांस देखिए बिल्कुल भी नहीं है। सोशल मीडिया पर एक आ, कोई इमेजेज वायरल हो रही है, मेरे पास किसी किसी ने भेजा था, किसी बहन ने भेजा था, तो उसमें ये लिखा है कि एएनएम का रिजल्ट आज जारी होगा। तो मेरे हिसाब से वो पूरी तरह से आ, जो भी न्यूज़ है वो जानकारी सही नहीं है, बाकी जिन्होंने भी बताया होगा अपने स्तर से वो जाने, लेकिन आज रिजल्ट आपका आने के चांस दूर दूर तक नहीं है। और अगर जिस तरह से कल बोल जानकारी मिली थी कि नहीं साइट पर अपलोड के लिए लगा दिया जाएगा, सब ओके है, अगर ऐसा ही होता कि कोई टेक्निकल अगर एरर होती तो आज रिजल्ट दे दिए होते। कभी भी जो तकनीकी समस्या होती है उसमें रिजल्ट उस दिन नहीं आ पाया तो आज आ गया होता, बट उसमें और ही रीज़न कुछ बताए जा रहे हैं। आरक्षण का मामला बताया जा रहा है आपके रिजल्ट में। आरक्षण का मामला ऐसा क्या है, सब कुछ जो भी नियमानुसार है उसी प्रकार से चीज़ें की जानी है, रिजल्ट दे देना चाहिए था। आपका रिजल्ट आ गया होता तो बाकी के और भी बहुत सारे रिजल्ट हैं वो भी धीरे धीरे आने शुरू हो जाते। सब में लेट होगा, यहाँ पर लेट होगा तो सब में लेट होगा।
बाकी के रिजल्ट आने में भी देरी होगी। मैं आपको यहाँ पर कोई भी एक्सपेक्टेड डेट नहीं बताना चाहता हूँ एएनएम रिजल्ट डेट को लेकर के। जब रिजल्ट को लेकर के चीज़ें क्लियर होंगी मैं आपको तभी बताऊँगा। एक्सपेक्टेड डेट का कोई मतलब नहीं है, विशेष करके UPSSSC आयोग से कोई भी एक्सपेक्टेड डेट कभी बताना ही नहीं चाहिए। वो हमें झूठा ही साबित कर देंगे। जो भी चीज़ें होंगी वो बोलेंगे लेकिन हो नहीं पाएगा। या तो बिल्कुल फाइनल हो कि हाँ बिल्कुल आज देने वाले हैं, साइट पर अपलोड के लिए लगा चुके हैं, तब बताए तो बल्कि ठीक है, क्योंकि वहाँ से तो फिर वो वापस करेंगे नहीं। लेकिन उसके पहले चाहे कितने भी एक्सपेक्टेड हम लोग कर लें, इवन अपने कैलेंडर के हिसाब से जो उन्हें भर्तियाँ करवानी होती हैं, एग्ज़ाम रिजल्ट वगैरह जो भी, वो भी नहीं पूरा हो पाता, उसमें भी बहुत ज़्यादा डिले कर देते हैं। तो जब अपने कैलेंडर को ही फॉलो नहीं कर पाते तो फिर वहाँ से जो भी एक्सपेक्टेड चीज़ें चीज़ें बताई जाती हैं उस पर कितना ज़्यादा हम लोग उम्मीद कर सकते हैं, ये आप लोग समझ चुके हैं। कितने दिन से हम लोग आजकल आजकल दो दिन चार दिन के बाद रिजल्ट आ जाएगा ये हम लोग सुनते आ रहे हैं, लेकिन फाइनली हुआ क्या है, रिजल्ट अभी तक आया नहीं है। कल देखिए ट्विटर कैंपेन रखा गया है हमारे पास, व्हाट्सएप पे आया था ये, तो धन्यवाद है आपका भी क्योंकि आपने यहाँ पर पहल की है कि एक ट्विटर कैंपेन किया जाए और हमारी तरफ से पूरा आपको सपोर्ट रहेगा। इवन जो ये समय है सात से लेकर के दस बजे तक शाम को तीन घंटे का समय है, सात बजे से पहले एक सेकेंड पहले भी आप ट्वीट नहीं करेंगे। समय का विशेष ध्यान रखना होता है जब भी आपको कोई हैशटैग ट्रेंडिंग में लाना होता है। और दूसरा या कह लीजिए सबसे विशेष बात होती है हैशटैग, इसमें कोई भी परिवर्तन आप नहीं करेंगे। परसों जब हमने ट्विटर कैंपेन रखा था तो उसमें गलतियां क्या हुई हैं, जैसे हमने हमारा हैशटैग ये था, यहाँ पर कैपिटल UPSSSC था, इसके बाद यहाँ पर अंडर स्कोर, फिर यहाँ पर एएनएम था, फिर 9212 रिजल्ट जारी करो, तो जो उसके आगे था ये ऐसे था, फिर आर, फिर यहाँ पे आर कैपिटल था, बाकी यहाँ पे सब स्मॉल थे। तो उसमें गलतियाँ क्या हुई है कि यहाँ पर जैसे हमने केवल आर कैपिटल किया था तो वहाँ पे कुछ लोगों ने पूरा रिजल्ट कैपिटल कर दिया। मतलब अगर आप कोई भी एक अल्फ़ाबेट अगर आप उसमें चेंज करते हैं, कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर कुछ भी आप अपने मन से उसमें चेंज करते हैं, वो हैशटैग आपका दूसरा हो जाएगा। फिर आप उस हैशटैग के साथ जो भी ट्वीट करेंगे वो इस हैशटैग के साथ काउंट नहीं होगा, आपका अलग ही हो जाएगा। फिर हैशटैग ट्रेंडिंग में नहीं आ पाता है अगर ऐसे ही कम अगर ट्वीट्स और रीट्वीट्स हो पाए तो। ट्वीट और रीट्वीट आप चाहे थोड़ा कम ही करिएगा, लेकिन हैशटैग आपको बिल्कुल यही यूज करना है। देख लीजिएगा यहाँ पर पूरा हिंदी में लिखा हुआ है, यहाँ पर कोई भी आपको अंग्रेजी का अल्फ़ाबेट यूज नहीं करना है। ANM 9212 परिणाम जारी करो, जैसे लिखा है बिल्कुल हमें सेम यही लिखना है, सेम। पहली चीज़ आपको ये विशेष ध्यान देनी है। दूसरी चीज़ ये है कि समय का विशेष ध्यान रखना है, सात बजे ही हमें स्टार्ट करना है, ऐसा नहीं कि हम छः बजे से हमने ट्वीट कर दिया तो समय वहीं से काउंट हो जाएगा, फिर कोई मतलब निकलेगा नहीं। हमेशा जो ट्रेंडिंग में आता है हैशटैग, वो हमेशा लास्ट वन आवर के हिसाब से आता है, पिछले एक घंटे के हिसाब से। तो इसलिए हम क्या करेंगे, सात बजे से ट्वीट्स करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम ट्वीट करेंगे, कम से कम मैं दस ट्वीट की उम्मीद आप सभी से करता हूँ। मैं अकेले कम से कम फिफ्टी ट्वीट्स करूँगा, जहाँ तक संभव हो पाएगा वहाँ तक करूँगा, और आप सभी भी जहाँ तक संभव हो वहाँ तक कोशिश करिए। और जब भी आप ट्वीट करेंगे ना, आप सबसे पहले आप हैशटैग लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, हैशटैग आप नीचे लगाइए, ऊपर अपना लिख दीजिए टेक्स्ट। टेक्स्ट आप जो है कम वर्डों में, कम शब्दों में लिखिए, ताकि उसमें आप बाकी कुछ आप टैग लगा दीजिए, जैसे योगी जी को, ब्रजेश पाठक सर को, योगी जी का दो है ट्विटर उनका आईडी, आप दोनों का टैग करिए। ब्रजेश पाठक सर को आपको ज़रूर टैग करना है, इसके अलावा UPSSSC आयोग को, इन तीन लोगों को ज़रूर टैग करना है। बिना टैग किए भी हम ट्वीट करेंगे उसका मतलब नहीं। हालांकि हैशटैग ट्रेंडिंग में आएगा, हमें मेन हमारा मोटो है कि हमारा हैशटैग ट्रेंडिंग में आना चाहिए, लेकिन टैग करते जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, तो तीन बातें आपको ध्यान रखनी है। पहला जो है हैशटैग आपको बिल्कुल सेम यही यूज, यूज करना है, समय का विशेष ध्यान रखना है। पह-, सबसे पहले हम ट्वीट्स करेंगे, कम से कम आधा घंटा पौना घंटा हम केवल ट्वीट्स करेंगे जितना संभव हो पाएगा। उसके बाद फिर हम एक दूसरे के ट्वीट को ढूंढ ढूंढ करके, खोज खोज करके, या हम लिंक शेयर करते रहेंगे आपको, आप ही रीट्वीट्स करते रहेंगे। या तो आप यही वाला हैशटैग सर्च करेंगे ना तो आपको ऑटो, ऑटोमेटिकली जो है सारे ट्वीट्स आपको दिखने लग जाएंगे, उनको आप रीट्वीट्स करते जाना। हम अपना तो आपको सारा लिंक देते जाएंगे कम्युनिटी पोस्ट पर। इसके बाद टैग हमें ज़रूर कर देना है अपने उसी ट्वीट्स में, और आप जितने भी ट्वीट करेंगे ना सब में थोड़ा बहुत आप कुछ ना कुछ चेंज ज़रूर कर दीजिएगा, अदरवाइज वो क्या होता है डुप्लीकेट कॉपी में चला जाता है। आपने दस बिल्कुल सेम टू सेम ट्वीट्स किया, वो डुप्लीकेट में चला जाएगा, आपका एक ही काउंट होगा। तो ये चीज़ आपको विशेष ध्यान रखना है। अगर आपने इन सभी बिंदुओं को अगर अच्छे से समझ लिया होगा तो हम लोग कम ट्वीट्स और रीट्वीट्स में भी अपना हैशटैग टॉप पर ट्रेंड करवा सकते हैं। दस हज़ार, पंद्रह हज़ार पर भी हमारा जो हैशटैग है वो नंबर वन पर ट्रेंड करेगा। एक लाख डेढ़ लाख की हमें आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और हमारे अधिक से अधिक जो एएनएम बहनें हैं या फिर हमारे जो भी उनके गार्जियन हों, उनके भाई हस्बैंड, जो भी आप लोग इस मुहिम में साथ देना चाहते हो, आप प्लीज़ कमेंट करके यस ज़रूर लिख दीजिएगा। साथ ही साथ कल आप बिल्कुल इस समय जो है खाली रहिएगा, अपने आप को फ्री आप रखना। इस समय हम लोग कल के लिए है, ये ध्यान दीजिएगा, चार अगस्त के लिए। आज आपका है तीन अगस्त। जिनके पास ट्विटर अकाउंट ना हो आप अभी से बना लीजिए। अगर आप साथ देना चाहते हो मुहिम में, आप भी चाहते हैं कि हम भी इस मुहिम में हिस्सा बने, तो आप अकाउंट ज़रूर बना लीजिए। अगर आपके पास हो, ना हो तो बना लीजिएगा, अगर हो तो फिर बहुत अच्छी बात है, आप सभी को साथ देना है। कल वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा सभी तक, ताकि सब लोग इस मुहिम का हिस्सा बने। जितने अधिक से अधिक लोग जुड़ेंगे, जितना हम लोग अधिक से अधिक ओवरऑल ट्वीट्स कर पाएंगे, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख तक अगर हम लोग कर देंगे तो उससे हमारा मामला हाईलाइट होगा, मीडिया में भी जाएगा।